नमस्कार, ये डिक्टेशन 120 शब्द प्रति मिनट की है। इसमें प्रतिलेखन संख्या 20, 21 और 22 रहेगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं डिक्टेशन। थ्री टू वन स्टार्ट। उपाध्यक्ष महोदय, ब्रिटेन ने हमारे देश पर 200 वर्ष तक शासन किया। उन आरंभिक उपनिवेशवादियों को यह बिल्कुल भी महसूस नहीं हो पाया था कि वे अपने झंडे के साथ ऐसे विचारों के बीज भी लाए हैं जो उनके शासन को उखाड़ फेंकेंगे। मैकाले, जिसने पाश्चात्य शिक्षा की अधिकाधिक वकालत की थी, यह कल्पना नहीं कर पाया था कि वह जिस भवन को सदा के लिए खड़ा देखना चाहता है, उसी की नींव को डगमग बना रहा है। हमारा लोकतंत्र नियोजित आर्थिक विकास के प्रति समर्पित है। वह पुरानी समाज व्यवस्था को शांतिपूर्ण ढंग से बदलना चाहता है। यह लाखों लोगों को उनकी अर्ध विकसित सामाजिक, आर्थिक और तकनीकी स्थिति से ऊपर उठाना चाहता है। इस प्रकार हम भारत में जो कुछ करने के प्रयास में लगे हैं, वह मात्र ब्रिटिश पद्धति का अनुकरण न होकर भारत की नितांत भिन्न आर्थिक और सामाजिक समस्याओं के समाधान के लिए सार्थक लोकतंत्र का रचनात्मक प्रयोग है। लोकतंत्र भारत के लिए एकदम नया नहीं था, क्योंकि उसकी जड़ें हमारी प्राचीन पंचायत प्रणाली में देखी जा सकती हैं। यह प्रणाली शायद इसलिए अस्तित्व में आई क्योंकि गांव और जनता राजनैतिक सत्ता के केंद्र से बहुत दूर पर स्थित थी। आज उस प्राचीन प्रणाली को जिला और हम जिसे खंड या ब्लॉक कहते हैं, उस स्तर पर स्वायत्त शासन के एक नए अंग के रूप में बदल दिया गया है, जो सरकार के कार्यक्रमों और जनता के बीच सेतु का काम करता है। कानून के शासन और ब्रिटिश ढर्रे के प्रशासन से देश में व्यवस्था कायम करने में भले ही सहायता मिली हो, लेकिन इन संस्थापनाओं में बहुत कुछ ऐसा है जो जड़ और अपरिवर्तनशील रहा है। वे लोकतंत्र और प्रगति की राह में रोड़े बने रहे हैं। अन्य समाजों की तरह हमारे समाज में भी ऐसे तत्व हैं जो विरुद्ध दिशाओं में खींचतान करते रहते हैं। लोकतंत्र और समसामयिक जीवन की प्रतिद्वंद्विता के कारण कभी कभी ऊपरी तौर पर देखने से ऐसा लगता है कि जाति, धर्म और प्रांतीयता की जकड़ मजबूत हो रही है और इनका दुरुपयोग सामाजिक तथा स्वार्थ सिद्धि के लिए किया जाता है, लेकिन यह अस्थायी व्यवस्था है और ये मतभेद भारत की मूल एकता को मजबूती से एकता के सूत्र में जोड़ने वाले तत्व भारतीयता की भावना को कमज़ोर नहीं बना सकते। अध्यक्ष महोदय, अब मैं कुछ माननीय सदस्यों द्वारा उठाए गए वैदेशिक मामलों से संबद्ध विषयों को लेना चाहूँगी। इनमें से बहुतों पर इस सदन में पहले भी विचार हो चुका है। मुझे आशा है कि सदन मुझे क्षमा करेगा, लेकिन ऐसा लगता ज़रूर है कि वैदेशिक मामलों पर कुछ सदस्यों की मानसिकता में कहीं कोई अटकाव सा आ गया है। अटकाव योजना में नहीं आया है, बल्कि कुछ लोगों के चिंतन में आया है, जबकि दुनिया तो बड़े परिवर्तनों से होकर गुजर रही है और कहीं की कहीं पहुंच रही है। अनेक देशों की सरकारों ने अपनी धारणाओं और अभिव्यक्तियों में अतीत के अनमाननीय दृष्टिकोण को, लेकिन मैंने अपने भाषण से पहले यहाँ कुछ देर रहकर पाया कि हमारे कुछ सदस्य स्पष्टता ऐसा नहीं कर सके हैं। स्वयं हमारा यह प्रयास रहा है कि दुनिया में होने वाले परिवर्तनों के साथ साथ आगे बढ़ा जाए और अगर संभव हो तो उनका पूर्वानुमान लगाते हुए चला जाए, जिससे हमारे राष्ट्रीय हित सभी समय सुरक्षित रहें। माननीय सदस्य सहमत होंगे कि किसी भी देश की नीतियाँ चाहे कितनी ही सही या सबल क्यों न हो, यह दावा नहीं किया जा सकता कि यह प्रत्याशित परिणाम हमेशा प्राप्त कर ही लेगा। हमें धैर्य और दृढ़ निश्चय के साथ प्रयास में लगे रहना होगा और जिसे हम सही समझें, नैतिक समझें, उसे अस्थायी असफलता के कारण छोड़ नहीं देना चाहिए।
हम अपनी मित्रता को मजबूत बनाते रहे हैं। मुझे यह जानकर बहुत आश्चर्य हुआ कि कुछ सदस्यों का विचार है कि अपने पड़ोसियों के साथ हमारे संबंधों में गिरावट आई है। जैसा कि राष्ट्रपति ने अपने अभिभाषण में कहा है कि हम अफगानिस्तान, म्यांमार, श्रीलंका, ईरान और नेपाल के साथ अपने संबंधों को बहुत महत्वपूर्ण मानते हैं और हमने इन देशों के प्रति विशेष ध्यान दिया है। हम इन देशों के साथ अपने आर्थिक और राजनैतिक सहयोग को बढ़ाने के लिए हार्दिक प्रयास कर रहे हैं। कभी-कभी कुछ मतभेद या मामूली सी कठिनाइयाँ उठ खड़ी हो सकती हैं, लेकिन इन्हें सद्भाव के साथ, समझदारी से और मैत्री के वातावरण में हमेशा ही सुलझा लिया जाएगा। जहाँ तक हमारे दो अन्य पड़ोसियों पाकिस्तान और चीन का सवाल है, कोई नाटकीय गतिविधियाँ नहीं हुई हैं। सदन को मालूम है कि मेरा विचार तो यह है कि हमें लगातार पाकिस्तान को यह समझाने की कोशिश करते रहना चाहिए। अध्यक्ष महोदय, मैं महसूस करती हूँ कि संघर्ष और टकराव का रुख छोड़ देना जितना हमारे हित में है, उतना ही उनके हित में भी। यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि चीन अभी भी भारत की वास्तविकताओं को विकृत दर्पण के माध्यम से देखता है। एक माननीय सदस्य ने कहा है कि राष्ट्रपति के अभिभाषण में हमने उन उपायों की रूपरेखा नहीं प्रस्तुत की जो इस संबंध में हम करने जा रहे हैं। मुझे विश्वास है कि सदन यह महसूस करेगा कि ऐसे मामलों के बारे में आप पहले से ही कोई रूपरेखा नहीं बना सकते। जैसा कि मैंने कहा, सारी दुनिया बदल गई है और बदल रही है और मैं सोचती हूँ कि हम इन परिवर्तनों के साथ चल रहे हैं और ऐसी परिवर्तनशील नाजुक परिस्थिति में अधिक कुछ न कहना ही शायद अच्छा होगा। कुछ माननीय सदस्यों के विचार क्रोध और कुंठा के कारण धुंधले हो गए हैं। कुछ ने तो यह कहा है कि हमारी राजनीतिक स्वाधीनता को खतरे में डाला जा रहा है। विभिन्न दलों द्वारा एक दूसरे से अलग तर्क दिए गए हैं। अब बुनियादी तौर पर राजनैतिक स्वाधीनता को केवल एक ही चीज़ से खतरा हो सकता है और वह यह कि जनता कमज़ोर पड़ जाए, चाहे ऐसा सांप्रदायिकता के कारण हो या आपसी विश्वास की कमी के अथवा इसलिए कि एक दल सोचने लगे कि सभी तरह का समाधान उसी के पास है और जनता से परामर्श करने की ज़रूरत नहीं। ये दोनों ही स्थितियाँ लोकतंत्र के लिए समान रूप से खतरा पैदा करने वाली है। सरकार को पूरा एहसास है कि कुछ अल्पसंख्यक जातियों को किन तकलीफ़ों का सामना करना पड़ रहा है और वह जो कुछ भी संभव है सहायता दे रही है। यह ऐसा विषय नहीं है जिसे शुद्ध रूप से प्रशासनिक माना जाए या जिसे कानून बनाकर हल किया जा सके। इसको हल करने के लिए हमें बहुत सजग रूप में तथा बड़े दृढ़ निश्चय के साथ उपयुक्त सामाजिक परिवेश बनाना होगा। यह निर्णय माननीय सदस्यों को करना है कि ऐसा वातावरण बनाने में देश के सभी राजनैतिक दल मदद कर रहे हैं या नहीं। स्पष्ट है कि विरोधी पक्ष का उद्देश्य विरोध करना है। मैंने महोदय व्यक्तिगत तौर पर विरोध का सदा ही स्वागत किया है, क्योंकि जब जीवन अविरोध व्यतीत होने लगता है तो व्यक्ति में ढीलापन आ जाता है। स्टॉप।